नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका अपना चैनल औरगनिक येगरो उदन खड़ी में दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे लैसुन का उत्पादन केसे बढ़ाएं और लैसुन की कंद की साइज केसे बढ़ाएं और कौन कौन सा खाट डालें कितना वेसल डोज डालें और फसल की कौन सी अवस्ता में खाट का डोज डालें और कौन सा इस्प्रे कौन से समय में करें तो बने रहें अपने वीडियो पर और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि फसल की अधिक उत्पदन लेने के लिए हम आपको टेक्निकली खेती के बारे में सबसे पहले बताएंगे तो दोस्तों सुरू करते हैं सुर्वाती समय में बेसल डोज के बारे में हम सबसे पहले खेट की तेयारी करते समय एक एकड में दो ट्राइली गोवर का खाद और चार बोरी एसेसपी सिंगल सूपर खाद को बुर्खाव करवाद कर रोटर बेटर करवा दें दोस्तों गोवर का खाद जितना हो सके उतना अवस्त डालें अगली बात करते हैं इसके पश्चाद फसल की बुवाई करवाद हैं और पानी लगवाद हैं यानि की सिचाई करवाद हैं इसके बाद आपकी फसल 30 से 40 दिन की अवस्ता में होती है या फिर इस से ज़्यादा उम बताएंगे पांच किलो सलपर प्रती एकड प्लस जिंकल पांच किलो प्रती एकड और पांच किलो माइक्रोराईजा और दो किलो बोरान और पांच किलो फेरट सलपेट और एक किलो मेगनिसियम और कोई सी अच्छी कमपनी का कीटना सक वो भी दानेदार फार्म में इन सभी खादों को समूदरी सेवाल खा दिया फिर 10 किलो सागरिका के साथ और 15 किलो यूरिया प्लस में एक बोरी डियेपी खाद के साथ अच्छी तरह मिलाकर बुर्काव करवा दें इससे आपकी फसल का उत्पदन और कंद की साइज की क्वालेटी बहुती सांदर आपको देखने को मिलेगी दोस्तों आसा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद